नमस्कार सभी को, एक बार पुनः आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन है। तो पुनः हम आपके सामने हाजिर हो चुके हैं मेवाड़ की सीरीज का अगला प्रश्न लेकर। तो हर रोज सुबह के छह बजे आपको क्लासें मिल रही है, उसी कड़ी में आज का अपना नया प्रश्न है कि 1818 में ईस्ट इंडिया कंपनी से संधि करने वाले मेवाड़ के महाराणा कौन से थे। 1818 के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ में संधि करने वाले मेवाड़ के महाराणा कौन थे। देखो, ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी, इससे संधि जो की है, ये संधियां जिनको अपने किस नाम से जानते हैं, तो इन संधियों को अपने जानते हैं सहायक संधियों के नाम से। कौन सी संधि है? सहायक संधि है, सहायक संधि है। और सहायक संधि का भारत में जनक कौन है? तो सहायक संधि का भारत में जनक है लॉर्ड वेलेजली। लॉर्ड वेलेजली जो थे ये भारत में सहायक संधियों के जनक थे। भारत में सहायक संधियों के जनक कौन थे? तो लॉर्ड वेलेजली भारत में सहायक संधियों के जनक थे। देखो, ये जो सहायक संधियां हैं, ये इस शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो फ्रांसीसी, जिनका नाम था डुप्ले। फ्रांसीसी डुप्ले जो थे, जिन्होंने सहायक संधि शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था। अपने एक तो हुई है सहायक संधि, और भारत में इस पर सबसे पहले हस्ताक्षर किसके द्वारा किए गए थे? तो भारत में एक रियासत जिसका नाम था हैदराबाद, और हैदराबाद के राजा का नाम था निजाम, और हैदराबाद के निजाम ने सबसे पहले इस सहायक संधि पर क्या किए थे? हस्ताक्षर किए थे। अगर हम इन सहायक संधियों में बात करें राजस्थान की, तो राजस्थान में सहायक संधियों पर हस्ताक्षर जो है वो कौन सी रियासत करती है? सबसे पहले भरतपुर ने किया था, और भरतपुर जो है वो 29 सितंबर 1803 को हस्ताक्षर करते हैं। सबसे अंतिम जो राजस्थान में रियासत थी जिसका नाम था सिरोही। कौन सी थी? सिरोही थी। और सिरोही के राजा शिव सिंह ने 1823 के अंदर क्या की थी? संधि की थी। ये आपकी संधियां दो है, एक तो है सहायक संधि और एक बोलते हैं अपने अधीनस्थ संधि, या हम यूं कहें कि आश्रित पार्थ्य की नीति के तहत की गई जो संधि है उस संधि को अपने अधीनस्थ संधि कहते हैं। इनका टाइम 1817 से 1818 तक था। जो अधीनस्थ संधियां हुई है ये 1817 और 1818 के अंदर जो संधियां हुई थी उनको अपने अधीनस्थ संधि कहते हैं। प्रश्न पूछा गया था कि अधीनस्थ संधियों के समय में गवर्नर जनरल कौन था? तो हेस्टिंग्स था। हेस्टिंग्स। इन अधीनस्थ संधियों के समय में भारत का जो गवर्नर जनरल था जिसका नाम क्या था? लॉर्ड हेस्टिंग्स नाम था। अधीनस्थ संधि पर सबसे पहले हस्ताक्षर कौन सी रियासत करती है? करौली। करौली जो रियासत थी इसने सबसे पहले हस्ताक्षर किए थे, और करौली ने अपने सबसे पहले हस्ताक्षर कौन सी रियासत करती है? करौली रियासत जो है ये सबसे पहले हस्ताक्षर करती है किसके ऊपर? अधीनस्थ संधि के ऊपर। करौली के लिए दो तारीखें आती हैं, ये 1817 में संधि कर लेते हैं। इनके लिए एक तो 9 नवंबर या एक आती है 15 नवंबर 1817 के अंदर इन्होंने संधि की थी। 9 नवंबर या 17 नवंबर 1817 के अंदर इन्होंने संधि की थी। आपसे पूछा है कि मेवाड़ का महाराणा कौन था संधियों के समय में? क्या कर्ण सिंह था या भीम सिंह था या बख्तावर सिंह था या रणजीत सिंह था? कर्ण सिंह जो थे, इस कर्ण सिंह ने मुगल दरबार में जाने वाला प्रथम राजकुमार, मुगल दरबार में जाने वाला प्रथम राजकुमार, मुगल दरबार में जाने वाला जो प्रथम राजकुमार था जिसका नाम क्या था? तो प्रथम राजकुमार जो थे जिनका नाम था कर्ण सिंह। भीम सिंह जो थे ये वही भीम सिंह सिसोदिया है जिनकी पुत्री का नाम था कृष्णा कुमारी, कृष्णा कुमारी। और इन्होंने कृष्णा कुमारी जो थी इसका रिश्ता मारवाड़ के भीम सिंह राठौड़ के साथ किया था, लेकिन उनकी मृत्यु हो जाती है। उनका एक दूसरा भाई था जिसका नाम था मान सिंह, जिसको अपने मारवाड़ में सन्यासी राजा के नाम से जानते हैं। मान सिंह विरोध कर देते बाद में, क्योंकि रिश्ता चेंज करके जो है वो आमेर के जगत सिंह के साथ में किया था। साथ में इन्होंने 1818 में ईस्ट इंडिया कंपनी से संधि की थी। बख्तावर सिंह कहाँ के राजा थे? तो संधि के समय में अलवर के राजा कौन थे? तो संधि के समय में जो अलवर के राजा थे जिनका नाम था बख्तावर सिंह। और रणजीत सिंह कहाँ के राजा थे? तो भरतपुर के जो राजा थे जिनका नाम था रणजीत सिंह। 1803 के अंदर जो है वो बख्तावर सिंह ने संधि की थी, अलवर का राजा था, और अलवर 14 नवंबर 1803 के अंदर क्या करते हैं? संधि करते हैं। और रणजीत सिंह भरतपुर का था और भरतपुर ने 29 सितंबर 1803 को संधि की थी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर कौन सा हो जाएगा? भीम सिंह। और प्रत्येक क्लास के लास्ट में आपसे प्रश्न पूछा जाता है, उसी कड़ी के अंदर आज का प्रश्न ये है कि जयपुर ने संधि कब की थी? अंग्रेजों के साथ में या ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ में जयपुर जो है ये संधि कब करता है? ये आपको उत्तर कमेंट में बताना है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।